हेलो दोस्तों, इस वीडियो में बात करेंगे एक ऐसे स्टॉक के बारे में जो आपको बना सकता है करोड़पति। जी हाँ, ज़रूर बना सकता है करोड़पति। elcid investment के बारे में नाम नाम सुना होगा, elcid investment, उसके जैसा ही एक स्टॉक है। ये elcid investment नहीं है बट दूसरा एक स्टॉक है। यहाँ पे अगर आप रेवेन्यू देखेंगे तो 2017 से आप देख सकते हैं कंटिन्यू ग्रोथ होते हुए अभी 536 करोड़ का रेवेन्यू जनरेट किया है। प्रॉफिट आप देख सकते हैं 2017 में 10 करोड़ था और अभी 48 करोड़, ये भी ईयरली बेसिस पे ग्रो हो रहा है। ईपीएस इस साल थोड़ा लो है लेकिन बाकी सारी चीज़ें इन लाइन है। डेट टू इक्विटी अगर आप देखेंगे 2017 में काफ़ी ज़्यादा था, अभी कोई भी डेट टू इक्विटी नहीं है। बैलेंस शीट की अगर हम बात करें तो यहाँ पे शेयर कैपिटल आप देखिए तीन रुपये का शेयर, सॉरी थ्री करोड़ का शेयर कैपिटल है, काफ़ी कम। और वहीं अगर मैं रिजर्व्स एंड सरप्लस की बात करूँ, यहाँ पे देखिए 88 से ग्रो होके अभी 205 का रिजर्व्स एंड सरप्लस बन चुका है। इस हिसाब से अगर आप रेशियोज़ में जाकर देखेंगे तो फेस वैल्यू आपको यहाँ पे नज़र आ रहा होगा, दस रुपये का फेस वैल्यू है, टोटल शेयर कैपिटल तीन करोड़ यानी कि डिवाइड बाई टेन। मार्केट में सिर्फ तीस लाख शेयर है और इस कंपनी का जो फेस वैल्यू है, सॉरी जो Book value है वो फ़िलहाल 687 है और ये कंपनी अभी ट्रेड कर रहा है सिर्फ 95 रुपीज़ में, यानी कि 687 का स्टॉक आपको सिर्फ 95 रुपीज़ में मिल रहा है। शेयर होल्डिंग पैटर्न की अगर मैं बात करूं तो 70 परसेंट, sixty nine point seven two percent तो प्रमोटर्स ने ही रखा है अपने पास और मार्केट में सिर्फ 30.27 यानी कि सिर्फ 9 लाख शेयर है मार्केट में जो कि फ्लोट हो रहे हैं रिटेल इन्वेस्टर्स के पास यानी कि पब्लिक के पास। अब चलते हैं इस कंपनी के नाम की तरफ, देखते हैं क्या नाम है इस कंपनी का। इस कंपनी का नाम है Taparia tools. 95.05 पे ट्रेड कर रहा है, बीएसई पे लिस्टेड है और आज के दिन का वॉल्यूम अगर आप यहाँ पे देखेंगे सिर्फ 11 शेयर्स ट्रेड हुए हैं, यानी कि इस कंपनी का वॉल्यूम इतना लो है कि कोई ट्रेड नहीं कर रहा है। और इसके पीछे रीज़न ये भी है कि सात सौ रुपये का स्टॉक, जो Book value मैंने आपको बताई 670 के आसपास, सात सौ रुपये का स्टॉक कोई भला 95 में क्यों बेचे। जिस तरह से elcid investments का Book value काफ़ी ज़्यादा है, लाखों में है और वो ट्रेड कर रहा है चौदह रुपये पे, तो क्यों लाखों का शेयर कोई चौदह में बेचेगा। वही चीज़ यहाँ पे Taparia tools के साथ है। सो इस काउंटर पे नज़र रखिए, धीरे धीरे बढ़ता रहेगा। अगर कभी भी चांस मिलता है बाई करने का तो ध्यान में रखिए, बट मुझे नहीं लगता है कि ये 600-700 के पहले कभी भी बाइंग अपॉर्चुनिटी देगा। वॉल्यूम काफ़ी कम है, मतलब कि प्राइस अगर मूव करना है तो थोड़े बहुत वॉल्यूम यानी एक शेयर तो कम से कम ट्रेड होना चाहिए, उसके बाद ही वॉल्यूम का मोमेंटम आता है। अगर सिर्फ बायर्स खड़े रहेंगे और किसी ने अगर सेल नहीं किया तो फिर ये काउंटर बढ़ेगा नहीं। यहाँ पे आप देख सकते हैं 2001 चौदह रुपये पे था, फिर 2011 और अभी 95, यानी कि मूवमेंट ही नहीं है इस काउंटर में, क्योंकि ऑलरेडी Book value इतना ज़्यादा है, अभी 95 पे आया है। होप्स हो कि थोड़ा और ये स्टॉक बढ़े तो उसके बाद एक वॉल्यूम आए मार्केट में। अगर वॉल्यूम आता है तो ज़रूर ऐड कीजिए, ये काउंटर आपको काफ़ी ज़्यादा पैसे वाला बना सकता है। Thanks for watching this video. Please do subscribe for regular updates.